Most welcome in this session. Today we shall discuss the most important topic, Pragmatism Philosophy of Education. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे शिक्षा में प्रयोजनवाद, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है B.Ed M.Ed और Other Teaching Courses. इसके साथ साथ मोस्ट बेनिफिशियल होगा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जो कि टीचिंग से रिलेटेड हैं, चाहे वो exam UGC NET, PGT EDUCATION, UP TET, C TET और अदर कोई भी एग्जाम जहां बात होती है फिलॉसफी की, जहां बात होती है Western Philosophy की, या जहां बात होती है Pragmatism की। Western Philosophy में तीन फिलॉसफी को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आइडियलिज्म आदर्शवाद, रियलिज्म यथार्थवाद, नेचुरलिज्म प्रकृतिवाद। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रयोजनवाद या Pragmatism. प्रयोजनवाद या Pragmatism अमेरिकन लाइफस्टाइल से निकली हुई एक वो फिलॉसफी है या वो वेस्टर्न थॉट है जो ये बात करता है कि ही यूनिवर्स या जो ब्रह्मांड का क्रिएशन हुआ है वो एक्टिविटी के आधार पर हुआ है या गतिविधियों के आधार पर हुआ है। गतिविधियां घटती हैं, एक्टिविटी हैपेंड होती हैं और यूनिवर्स का क्रिएशन होता है। और मानते हैं कि पूरा ह्यूमन लाइफ, सोसाइटी, स्कूल, ठीक है, चाहे घर की हम बात कर लें, हर जगह कोई ना कोई गतिविधि होती रहती है और हम गतिविधियों के माध्यम से कार्यों को करते हैं। तो इनका मानना है कि स्टूडेंट्स को जो भी सिखाया जाए वो एक्टिविटी बेस्ड सिखाया जाए। इन्होंने एक नई लेवल की थिंकिंग की बात यहाँ पर की है या न्यू थिंकिंग की बात की है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। जब हम बात करते हैं Pragmatism की या प्रयोजनवाद की, तो फर्स्ट टाइम ए वर्ड यूज़ किया गया था किसके द्वारा? ए वर्ड यूज़ किया गया है 1878 में, किसके द्वारा? चार्ल्स पियर्स के द्वारा, ठीक है, और विलियम जेम्स। तो ये कौन है? ये प्रोपाउंडर है, प्रोपोनेंट है किसके? Pragmatism के। ये नाइनटीन सेंचुरी का फिलॉसफी है और हमारा आइडियलिज्म, रियलिज्म ये ओल्डेस्ट फिलॉसफी है। जब हम बात करते हैं किसकी? नेचुरलिज्म की, ठीक है, तो ये चारों, इन चारों फिलॉसफी में सबसे लेटेस्ट है और नाइनटीन सेंचुरी का है। विलियम जेम्स का यहाँ पर मेजर कंट्रीब्यूशन है, इनका कंट्रीब्यूशन किसमें? साइकोलॉजी में भी है और ये बिहेवियरिस्ट हैं। इसके साथ साथ में john dewey, जिनको फादर ऑफ मॉडर्न Pragmatism भी कहा जाता है, जिन्होंने बात की थी एक्सपेरिमेंटल लर्निंग की और इसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाया है टीचर एजुकेशन में किसने? डेंग एंड ल्यूक ने। किलपैट्रिक की हम बात कर लेते हैं जो कि john dewey के शिष्य हैं, उन्होंने यहाँ पर दिया है प्रोजेक्ट मेथड, ठीक है। तब हम बात करते हैं अब यहाँ पर प्रयोजनवाद की। तो प्रयोजनवादी विचारधारा में जो मेजर हमारे चीफ एक्सपोनेंट है कौन? Charles Peirce, William James, John Dewey, Kilpatrick. इसके साथ में एक नाम और है सिलर। सिलर महोदय ने ये जो प्रयोजनवादी विचारधारा है इसको कहाँ इंट्रोड्यूस कराया था, इसको आगे बढ़ाया था इंग्लैंड में, और बाकी चारों जो हमारे फिलोसफर ये हैं हमारे अमेरिकन फिलोसफर। तो ये Western Philosophy में वो फिलोसफी है जो कि अमेरिकन फिलोसफी है, बाकी वो तीनों यूरोपियन फिलोसफी हैं। Pragmatism, प्रेग्मा वर्ड्स जो है ग्रीक भाषा का लिया गया है और इसका मीनिंग होता है एक्शन, प्रैक्टिकल, एक्टिविटी, डूइंग और मेकिंग। कार्य करना, गतिविधियां करना, व्यवहार करना, करना, बनाना। तो यहाँ पर कुल मिला के आप समझ सकते हैं कि प्रेग्मा वर्ड का जो मीनिंग है वो क्या है, गतिविधि, कार्य करना, अनुभव के थ्रू जो एजुकेशन लेते हैं। आगे एक वर्ड और है, सेकंड वर्ड प्रेग्माटिकोस, जो भी ग्रीक भाषा का वर्ड है, इसका मतलब है प्रैक्टिकल और यूटिलिटी। ये ह्यूमन लाइफ के प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के ऊपर जोर देते हैं, व्यवहारों के ऊपर जोर देते हैं। इसके साथ साथ में यूटिलिटी क्या उपयोगिता है, मतलब ये उपयोगी ज्ञान को ही मनुष्य के लिए आवश्यक बताते हैं, और अगर वो ज्ञान मनुष्य के लिए उपयोगी नहीं है तो ऐसे किसी ज्ञान के बारे में बात नहीं करते हैं। ठीक है, और हिंदी में इसका नाम प्रयोजनवाद को हम बोल सकते हैं प्रयोगवाद, भौतिकवाद, व्यवहारिकतावाद, करणवाद, अर्थक्रियावाद, नैमित्तवाद, फलवाद, अनुवादवाद, प्रकार्यवाद, प्रगतिवाद और पुनर्रचनावाद भी हम इसको बोल सकते हैं। ठीक है, practice comes first after then theory, thus action gets priority over thought. जब हम बात करते हैं आइडियलिज्म, आदर्शवाद की, तो आदर्शवाद में क्या कहा गया कि थॉट फर्स्ट, सबसे पहले हमारे माइंड में थॉट आते हैं, कोई भी विचार आता है, उसके बाद हम आगे की बात सोचते हैं। लेकिन प्रयोजनवादी विचारधारा जस्ट अपोज्ड है उसके। ये कहते हैं कि सबसे पहले प्रैक्टिस, मतलब हम अनुभव करते हैं, हम प्रैक्टिकल करते हैं, प्रयोग करते हैं, उसके बाद में थ्योरी जनरेट होती है, कोई सिद्धांत निकल कर आता है। तो ये एक्शन के ऊपर ज़्यादा फोर्स करते हैं बजाय थॉट के। थॉट सेकेंडरी है, एक्शन प्राइमरी है। हर चीज़ को अनुभव की कसौटी पर परखा जाता है। मतलब ये कोई भी चीज़ है, बात करते हैं जिसको हम देख सकें और जिसको हम प्रूव कर सकें कि ये सत्य है, वो इनके लिए सत्य है, वो चीज़ इनके लिए रियल है। किसी भी प्रकार के विचारों के ऊपर फोकस नहीं करते हैं। Pragmatism Philosophy को प्रैक्टिकल फिलोसफी के नाम से भी जाना जाता है, एक्सपेरिमेंटल फिलोसफी के नाम से भी जाना जाता है और फिलोसफी ऑफ इंस्ट्रूमेंटलिज्म के नाम से भी जाना जाता है, नैमित्तिक दर्शन। ठीक है, इसको डाउन टू अर्थ फिलोसफी भी बोला जाता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम कोई है जहां पूछा जाए कि डाउन टू अर्थ फिलोसफी कौन सी, तो वो प्रयोजनवाद है। कैश वैल्यू फिलोसफी भी बोला जाता है। Activities lies at the centre of all educative process. The basis of all teaching is the activity of the child. संपूर्ण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का केंद्र बिंदु क्या है? गतिविधि है। यहाँ पर कार्य करना और बालक को भी गतिविधियों के माध्यम से ही शिक्षा देना है। तो एक नई टाइप की थिंकिंग है, एक प्रैक्टिकल अप्रोच को इन्होंने फोकस किया है, आगे बढ़ाया है और ये मानते हैं कि फिजिकल वर्ल्ड इज रियल. ये केवल भौतिक संसार को ही सत्य मानते हैं और मानते हैं किसी भी प्रकार का कोई आध्यात्मिक संसार नहीं होता है। ये भगवान आत्मा के कॉन्सेप्ट को डिनाई करते हैं, रिजेक्ट करते हैं। इसके साथ साथ में doesn't कंसीडर गॉड, ये भगवान के बारे में कंसीडर नहीं करते हैं और पूरी तरह से भगवान के अस्तित्व को रिजेक्ट करते हैं। आगे क्या है, ultimate aim of human life is to live happy. और इनका अंतिम उद्देश्य क्या है, अंतिम उद्देश्य इनका यही है, मनुष्य किस तरह से खुशी पूर्वक जीवन व्यतीत करेगा। ये किसी प्रकार के मेटाफिजिक्स में नहीं पढ़ते हैं कि हम अंतिम सत्य की खोज करेंगे, आत्मा परमात्मा की बात नहीं करते, बात करते हैं प्रेजेंट की, ये पास्ट की भी बात नहीं करते हैं कि पास्ट में क्या हुआ इसके ऊपर कोई फोकस नहीं, ये बस बात करते हैं प्रेजेंट की और बात करते हैं फ्यूचर की। ठीक है, इसके साथ साथ में ये जो सोसाइटी में हैप्पी रहेंगे, हैप्पी रहने के लिए भी ये प्रॉपर वे में सोशल नॉर्म्स को फॉलो करेंगे, सामाजिक मानदंड है उनको इन्होंने स्थान दिया है वहाँ पे। ठीक है, अब हम आगे बात कर लेते हैं इनके जो चीफ एक्सपोनेंट हैं, जिनमें हम बात करते हैं चार्ल्स पियर्स की, जिन्होंने फर्स्ट टाइम में इंट्रोड्यूस कराया था किसको, Pragmatism को, ठीक है, 1878 में। इसके बाद में विलियम जेम्स की हम बात करते हैं। ठीक है, विलियम जेम्स और चार्ल्स पियर्स हमारे कौन है, एक्सपोनेंट हैं, जिन्होंने एक साथ मिलकर इसको आगे बढ़ाया था, स्टार्ट किया था। और इसी विचारधारा को प्रॉपर वे में, सिस्टमेटिक वे में बढ़ाया है john dewey ने आगे। john dewey को मॉडर्न Pragmatism का फादर भी बोला जाता है। ठीक है, इसके बाद में किलपैट्रिक john dewey के शिष्य हैं, इन्होंने Pragmatism को बहुत सपोर्ट किया, अपना कंट्रीब्यूशन दिया और यहाँ पर प्रोजेक्ट मेथड भी इनके द्वारा दिया गया है। चारों फिलोसफर अमेरिकन फिलोसफर हैं। अब यहाँ पे हम बात करते हैं सिलर महोदय की, इन्होंने इंग्लैंड में इस फिलोसफी को आगे बढ़ाया है। ठीक है, चार्ल्स पियर्स की जब बात करते हैं, बात करते हैं विलियम जेम्स की, john dewey, किलपैट्रिक, सिलर, ये पांचों अग्रणी हैं, मोस्ट जो चीफ एक्सपोनेंट हैं हमारे, और भी मनोवैज्ञानिक या फिलोसफर जो सपोर्ट करते हैं वो हमारे सेकेंडरी यहाँ पर रहेंगे। अब हम यहाँ बात कर लेते हैं फॉर्म्स ऑफ Pragmatism. जो Pragmatism है, प्रयोजनवाद है, उसके कितने रूप हैं, कितने प्रकार हैं। पहला प्रकार है हमारा ह्यूमनिस्टिक Pragmatism, मानवतावादी प्रयोजनवाद। सेकंड है एक्सपेरिमेंटल, प्रयोगात्मक। तीसरा है बायोलॉजिकल, जैव वैज्ञानिक। फोर्थ है हमारा यहाँ पे नॉमिनलिस्टिक Pragmatism, नाम रूपी प्रयोजनवाद। यहाँ पे नॉर्मली हम समझ लेते हैं कि ह्यूमनिस्टिक या मानवतावादी प्रयोजनवाद है ये क्या है। जब हम बात करते हैं मानवतावादी प्रयोजनवाद, तो मानवतावादी प्रयोजनवाद का सीधा सा मतलब है वो सभी क्रियाएं सत्य हैं जो मानव के लिए उपयोगी हैं। ये ट्रुथ उसको मानते हैं, रियल उसको मानते हैं जो मनुष्य जीवन के लिए खुशहाली लाएं और एक वेलफेयर की बात करें, मैनकाइंड के वेलफेयर के लिए बात करें, और उनकी जो नीड्स होती हैं, जो रिक्वायरमेंट होती हैं, जो आकांक्षाएं होती हैं, जो इच्छाएं होती हैं, उनको फुलफिल करें। ठीक है, तो ह्यूमनिस्टिक Pragmatism का सीधा सा मतलब क्या है, the only things, object, principles are true can satisfy human needs. अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल Pragmatism की। और जो ह्यूमनिस्टिक Pragmatism है, प्रयोजन, जो मानवतावादी प्रयोजनवाद, इसके एडवोकेसी किसने की है, इसकी एडवोकेसी की, एडवोकेसी की है सिलर ने और जेम्स ने। ठीक है, अब हम बात करते हैं यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल की। तो john dewey सपोर्ट करते हैं और ये कहते हैं थिंग्स और principle is true which can be verified. ये कहते हैं वही तथ्य, वही सिद्धांत सत्य है जिसको एक्सपेरिमेंट के द्वारा सही सिद्ध किया जाए। ये मतलब किसी को सत्य नहीं मानते, सत्य वो है जिसको सिद्ध किया जा सके। ठीक है, हम बायोलॉजिकल की बात कर लेते हैं। तो बायोलॉजिकल में क्या होता है, यहाँ पर जब हम बायोलॉजिकल की बात करते हैं तो सत्य वही है जो मनुष्य की जैव वैज्ञानिक आवश्यकताओं की पूर्ति करे। ठीक है, और यहाँ पर क्या मानते हैं, consider the power of capacity, power और capacity of human being valuable. ये मानव की शक्तियों को, मानव की क्षमताओं को महत्व देते हैं। ठीक है, और बोलते हैं इन्हीं क्षमताओं, इन्हीं शक्तियों के बल पर मनुष्य संसार में, समाज में और सोसाइटी में अपने आप को एडजस्ट करता है। लास्ट है हमारा नाम रूपी, जिसको बोलते हैं नॉमिनलिस्टिक Pragmatism. लास्ट में हमारा नाम रूपी प्रयोजनवाद। यहाँ पर बात करते हैं only experience gain knowledge truth. यहाँ पर बात करते हैं कि जो अनुभव के आधार पर जो नॉलेज प्राप्त होती है, जो ज्ञान प्राप्त होता है, वही सत्य है, चाहे वो किसी भी रूप में हो। यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि उसका नाम कुछ भी बदल दिया जाए, भाषा वहाँ पर कुछ भी यूज़ कर लिया जाए, लेकिन गतिविधि के परिणाम स्वरूप जो हमको प्रोडक्ट प्राप्त होगा वो सेम रहेगा, रिजल्ट सेम रहेगा, भले उसके नाम चेंज हो जाएं। तो भिन्न भिन्न नाम हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सत्य वही होगा जो प्रयोगों के द्वारा सिद्ध सिद्ध हो जाए या जो अनुभव के द्वारा हमको प्राप्त हो। ठीक है, तो यहाँ पे प्लुरलिस्टिक जो अप्रोच है उसको भी यहाँ पर बल दिया जाता है। प्रिंसिपल्स ऑफ Pragmatism, प्रयोजनवादी विचारधारा के यहाँ कौन कौन से सिद्धांत हैं। पहले तो सीधी बात यह है कि प्रैग्मेटिस्ट जो हैं या प्रैग्मेटिस्ट हैं वो किसी प्रकार के प्री डिटरमाइन या पूर्व निर्धारित सिद्धांतों की बात नहीं करते हैं और इनके अकॉर्डिंग कुछ रियलिटी नहीं है, कुछ ट्रूथ नहीं है और ये चेंजेबल है, ट्रूथ भी और रियलिटी भी। इसीलिए कोई भी एम्स ऑब्जेक्टिव फिक्स नहीं है, ह्यूमन नीड के अकॉर्डिंग वो चेंजेबल हैं। तो इनके जो प्रिंसिपल पहला क्या है, पहला changing the nature of truth. ये सत्य को परिवर्तनशील मानते हैं। ये मानते हैं कि सत्य भी परिवर्तनशील है, जो आज सत्य है हो सकता है कल वो सत्य ना हो। ठीक है, दूसरा है truth is formed by its result. ये कहते हैं सत्य परिणाम के आधार पर निर्धारित होता है। यहाँ पर एक किसी भी चीज़ को नॉर्मली हम बोल देते हैं, किसी भी चीज़ को देखने के बाद एक कथन सत्य है, तो उस कथन को भी सत्य नहीं मानते। सत्य जब मानते हैं जब वो एक्टिविटी के द्वारा, एक्सपेरिमेंट के द्वारा, या जब तक हम उसको प्रूव नहीं कर देंगे ये चीज़ रियल है, ये चीज़ सत्य है। ठीक है, अगला है इनका problems are motives of truth. इनका कहना है कि सत्य की खोज में जो समस्याएं होती हैं वो एक मोटिव्स का काम करती हैं। ठीक है, कि हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी और हम प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए रियलिटी को ढूंढेंगे वहाँ पर, तो जो रियलिटी को हम ढूंढेंगे वो रियलिटी वहाँ पर सत्य होगी। क्यों? क्योंकि इनके द्वारा माना जाता है human life is a social lab. ये मानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और जो सोसाइटी है वो एक सोशल लैब है जहाँ पर मनुष्य का निर्माण होता है। तो दिन प्रतिदिन कोई ना कोई प्रॉब्लम्स उसको आती हैं, उन प्रॉब्लम्स को वो डिफरेंट टाइप्स के एक्सपेरिमेंट करता है, उन प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोशिश करता है। उन प्रॉब्लम को दूर करने में जो एक्सपेरिमेंट करता है तो उससे उसका ग्रोथ और डेवलपमेंट होता है। और अगर एक्सपेरिमेंट वहाँ पे उसका सक्सेस हो जाता है तो वो एक सत्य की खोज को वहाँ कर लेता है। अगला है यहाँ पर opposition of fixed ideal and values. ये किसी भी प्रकार के फिक्स जो हमारे आदर्श और मूल्यों की बात नहीं करता है, उनके ऊपर कोई बल नहीं देता है। प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी, उपयोगिता के सिद्धांत की बात करता है, जो मनुष्य के लिए उपयोगी है वो सत्य है, जो उपयोगी नहीं है उसकी बात नहीं करता है। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, इस शिक्षा में बात करता है एक दूसरे जो अन्य विषय हैं सबको इंटीग्रेट करके पढ़ाया जाए और एक दूसरे के बारे में उनके कोरिलेशन की बात की जाए। Man as highest creature of the world, मनुष्य को इन्होंने माना है कि संसार का सब सर्वश्रेष्ठ बुद्धिमान प्राणी है, सबसे अधिक सुसभ्य प्राणी है, सबसे ज़्यादा वहाँ पे जो बोल सकते हैं सोशल होता है, ठीक है। अगला है math sorry faith in present and future. ये बात करते हैं प्रेजेंट की और फ्यूचर की, किसी भी प्रकार के पास्ट की बात नहीं करते हैं। और प्रेजेंट और फ्यूचर में भी क्या बोलते हैं, प्रेजेंट फ्यूचर में बोलते हैं कि मनुष्य की जो लाइफ है वो लाइफ ऐसी रहे कि वो सुखपूर्वक जी सके वहाँ पर। आगे बात करते हैं growth of human as a social process. यहाँ पर बात करते हैं मनुष्य का जो विकास है वो एक सामाजिक प्रक्रिया है, मनुष्य समाज में रहता है और जिस तरह से जो भी डेवलपमेंट होती है वो एक समाज में होते हैं और एक सामाजिक प्रक्रिया के तहत होते हैं। आगे social development and democratic values, ये सामाजिक विकास की बात करते हैं और डेमोक्रेसी की भी बात करते हैं, मनुष्य के अंदर लोकतांत्रिक गुणों की बात करते हैं। Goal of human life is to live happy, ये बात करते हैं कि मनुष्य जीवन का जो उद्देश्य है वो क्या है, सुखपूर्वक जीवन जीना, ठीक है। अगला है social skill are essential for social growth. इस सामाजिक कौशल को सामाजिक उन्नति के लिए आवश्यक मानते हैं। मनुष्य जितना सामाजिक कौशल होगा उतना ही उसका सामाजिक विकास। बात करते हैं एम्स एंड ऑब्जेक्टिव की Pragmatism की। तो पहले भी बताया गया कि Pragmatism में एम्स ऑब्जेक्टिव कोई डिसाइडेड नहीं है, प्री डिसाइडेड नहीं है, प्री डिफाइन नहीं है, फ्लेक्सिबल है, ह्यूमन नीड के अकॉर्डिंग रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर john dewey ने ऑलरेडी कहा है education has no aims, only person have aims, कि शिक्षा का कोई उद्देश्य नहीं होता, उद्देश्य मनुष्यों के होते हैं जो अपने तौर तरीके अपने हिसाब से जनरेट करते हैं। पहला यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है, to reform reconstruct the society, समाज का सुधार करना और पुनर्निर्माण करना। सेकंड है हमारा to enable the individual to adjust with the changing social environment, व्यक्ति को सामाजिक परिवेश में के साथ तालमेल बिठाने में सक्षम बनाना कि किस तरह से वो सोशल एनवायरनमेंट में अपने आप को एडजस्ट करेगा डिफरेंट टाइप्स की एनवायरनमेंट में। नेक्स्ट है हमारा to develop the child fully according to his interest, abilities and needs, बालक की इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बिहाफ पर, उनकी व्यक्तिगत क्षमताओं के आधार पर, उनकी रुचियां, उनकी योग्यताएं, उनकी आवश्यकताओं के अनुसार उसके विकास के ऊपर ध्यान देना। To develop democratic values ideas in the child, बालक में लोकतांत्रिक गुणों को विकसित करना, उसके अंदर सामाजिक आदर्शों को स्थापित करना। आगे to provide educational opportunities to all the citizen on equal footing, सभी नागरिकों को समान स्तर पर शैक्षिक अवसर प्रदान करना, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक वैल्यूज के ऊपर जोर देती है, लोकतांत्रिक मूल्यों की बात करती है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं to instil habit of experimentation in the children, बच्चों में प्रयोग करने की आदत डालना। वो किसी भी चीज़ को देखे तो वहाँ उसको सत्य ना मान ले, उसके सत्य को सिद्ध करने के लिए उसको ऊपर एक्सपेरिमेंट करें, अनुभव को प्राप्त करें और नॉलेज को जनरेट करें। To remove social evils, make society a good place for living, सामाजिक बुराइयों को दूर करना और समाज को रहने के लिए एक अच्छी जगह बनाना, ये इनका ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। To enable the child to discover the truth himself, बच्चे को स्वयं सत्य की खोज करने में सक्षम बनाना, ठीक है। बुकिश नॉलेज के ऊपर डिपेंड नहीं रखना है कि किताबों में पढ़ लिया ये सत्य है, नहीं, वो सत्य नहीं है जब तक वो उसको खुद से ना डिस्कवर कर ले, खुद से ना प्रूव कर ले और खुद उसके लिए उपयोगी ना हो, ठीक है। अगला है यहाँ पर बच्चे को आत्मनिर्भर बनाना, ठीक है, बच्चे का व्यक्तिगत सामाजिक विकास करना और संपूर्ण डेवलपमेंट के ऊपर बात करना है। कुल मिला के जो हमारा Pragmatism Philosophy वो एक सामाजिक सोशल फिलोसफी है, वो मनुष्य के सोशल एस्पेक्ट के ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट करती है और उसमें बात करती है रियलिटी को जज करने के लिए, ट्रुथ को जज करने के लिए एक्सपेरिमेंट की, अनुभव की। आगे हम बात करते हैं करिकुलम ऑफ एजुकेशन, ठीक है। Pragmatism के अकॉर्डिंग सिलेबस क्या होगा, यहाँ पर बात करते हैं कि करिकुलम पाठ्यचर्या अब प्रयोजनवादियों के अनुसार किसी भी प्रकार की कोई पाठ्यचर्या भी फिक्स नहीं है। जैसा कि आपने पढ़ा होगा प्रयोजन प्रयोजनवाद से पहले आदर्शवाद, यथार्थवाद और प्रकृतिवाद में, नेचुरलिज्म में, सब में शिफ्ट था वहां पर क्या क्या हमको पढ़ाना। अब यहाँ पर बच्चे के ऊपर छोड़ दिया गया, बच्चे का जिसमें इंटरेस्ट रहेगा बच्चा वो पढ़ेगा, ठीक है। करिकुलम मस्ट, अब यहाँ पर देखो इंटरेस्ट की बात की गई, एक्सपीरियंस की बात की गई है, ठीक है, और उनकी नीड्स की बात की गई है। तो प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी की बात की गई है, जो उनके लिए उपयोगी हो वो शिक्षा में शामिल रहेगा सिलेबस में। इंटरेस्ट, बच्चे का जिसमें इंटरेस्ट या अभिरुचि होगी उसको पढ़ेगा। प्रिंसिपल ऑफ एक्सपीरियंस, बच्चे को अनुभव जिसमें प्राप्त हो, जिसमें वो अनुभव को गेन कर पाए। अगला प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, एकीकरण का सिद्धांत, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी, अब यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है, बच्चा जिस चीज़ को चाहे उस चीज़ को पढ़ सकता है, जरूरी नहीं बच्चे को मैथ पढ़ना ही पढ़ना है। यहाँ पर बच्चे की जिसमें रुचि रहेगी उसको वो वहाँ पर पढ़ेगा। प्रिंसिपल ऑफ चाइल्ड सेंटर्ड, यहाँ बात की जाती है बाल केंद्रित शिक्षा की, मतलब चाइल्ड साइकोलॉजी को प्लेस दिया गया है।
प्रिंसिपल ऑफ लाइफ सेंटर्ड, यहाँ पर जो शिक्षा रहेगी वो जीवन आधारित रहेगी। ठीक है, यहाँ पर शिक्षा जीवन आधारित रहेगी, केवल यहाँ पर इस तरह का सिलेबस नहीं रहेगा कि वो बच्चे के ऊपर थोपा जाए। वहाँ पर बुकिश नॉलेज बिल्कुल नहीं रहेगी, पूरी तरह से प्रैक्टिकल रहेगा, एक्सपेरिमेंटल रहेगा और बच्चा डिस्कवरी करके यहाँ पर सीखेगा। ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं मेथड ऑफ टीचिंग। तो Pragmatism ने इन्होंने कहा है कि जो ट्रेडिशनल और ओल्डेस्ट मेथड है वो कैसे हैं, वो डेड है और लाइफलेस है, वो मर चुके हैं, अब बिल्कुल उनके अंदर जीवन नहीं है। क्यों? क्योंकि उन मेथड में बच्चा क्लास के रूप क्लास में एक पैसिव लिसनर बना बैठा रहता है और किसी भी प्रकार के नए थॉट को जनरेट नहीं कर सकता है। तो क्या है, Pragmatism oppose the traditional method of teaching. इन्होंने जो परंपरागत शिक्षण विधियां हैं उनका विरोध किया है। अब इन्होंने यहाँ पर किसी नए टीचिंग मेथड को दिया नहीं है जैसे आप लोगों ने प्रीवियसली में पढ़े थे, लेकिन इन्होंने छोड़ दिया है बच्चे के ऊपर बच्चा किस तरह से सीखेगा। Doesn't believe in any fix method, और किसी प्रकार का कोई फिक्स मेथड नहीं है। बच्चे को जो कुछ भी पढ़ाया जाए वो नेचुरल एक्टिविटी के आधार पर हो और सहसंबंध के आधार पर हो। यहाँ बात की गई है लर्निंग बाय do doing, कार्य करके सीखना। यहाँ बच्चा अपने आप करेगा, बच्चा सीखेगा, सोचेगा, एक्सपीरियंस गेन करेगा और आगे बढ़ेगा। पर्पसिव प्रोसेस ऑफ लर्निंग, यहाँ पर बात की गई कि उद्देश्यपूर्ण सीखना अधिगम एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, तो बच्चे को वो सिखाया जाए जिसका प्रॉपर वे में कोई ना कोई पर्पस रहे, कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव रहे। लर्निंग बाय एक्सपीरियंस, अनुभव के आधार पर सीखना। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन, एकीकरण के आधार पर सीखना। प्रोजेक्ट मेथड जो दिया गया है किसके द्वारा, किलपैट्रिक के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर भी बच्चे को प्रोजेक्ट दिया जाता है, बच्चा अपनी एबिलिटी को यूज करता है, टीचर की हेल्प लेता है, उस तरह से चीज़ों को करता है। प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड को एक्सपेरिमेंटल मेथड भी बोलते हैं, जो कि john dewey के द्वारा दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह के टीचिंग मेथड दिए गए। अब यहाँ पर भी ऐसा नहीं कि किसी एक के ऊपर फोकस किया गया, यहाँ दिया जरूर गया है प्रोजेक्ट मेथड, लेकिन इनका कोई फिक्स टीचिंग मेथड नहीं है। बच्चा जिसमें सुटेबल है, जो बच्चे के लिए ठीक लगे बच्चा उसमें पढ़ सकता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं डिसिप्लिन की Pragmatism में। तो Pragmatism जो विचारधारा है, दर्शन है, वो बात करता है सोशल डिसिप्लिन, सामाजिक अनुशासन की, और सेल्फ डिसिप्लिन, स्व अनुशासन पर। ठीक है, तो यहाँ पर एक किसी भी प्रकार के पनिशमेंट की बात नहीं करते हैं। ठीक है, किसी भी प्रकार के पनिशमेंट की बात नहीं करते हैं, और एक किसी प्रकार से ये नहीं बोलते कि बच्चे के ऊपर शिक्षक का प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, ये बच्चे को फुल फ्रीडम भी नहीं देते हैं, और लेकिन ये बच्चे को रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं। बच्चे को जब रिस्पॉन्सिबिलिटी देंगे तो बच्चा वहाँ पे सेल्फ गवर्न होगा, सेल्फ रेगुलेट होगा। Should be given more opportunity to participate in group, बच्चे को अधिक से अधिक अवसर दिए जाएं कि वो समूह में कार्य करे, सामाजिक सोशल एनवायरनमेंट, सामाजिक समूह में रहे।
और उनको विभिन्न प्रकार की गतिविधियों में जब शामिल किया जाएगा तो उनके अंदर सामाजिक आदतें विकसित होंगी, ठीक है। तो एक दूसरे के जो रुचियां होंगी उनका ध्यान रखेंगे और एक ऑर्गेनाइज वे में कार्य को करेंगे। इससे धीरे धीरे वो अपनी ड्यूटी को फील करेंगे और उनके अंदर एक ट्रू और सेल्फ डिसिप्लिन डेवलप होगा। आगे हम बात कर लेते हैं टीचर की। तो यहाँ पर जो टीचर का कॉन्सेप्ट क्या है, टीचर यहाँ फ्रेंड की तरह रहेगा, गाइड की तरह रहेगा और कलीग्स की तरह रहेगा। और टीचर का काम क्या होगा, capacity to know the interest of the student, बच्चों की विभिन्न प्रकार की क्षमताओं को, उनकी रुचियों को जानने में सक्षम हो, ठीक है। और condition and situation of changing society, और वो समझ सके कि समाज की नीड क्या है, स्थिति की नीड क्या है, वहाँ पे किस तरह की कंडीशन है। और create also situation according to social interest, बच्चे की सामाजिक रुचियों के अनुसार, उनकी एटीट्यूड, उनके अभिवृत्ति के अनुसार, ठीक है, उनके सोसाइटी के लिए जो नीड है, जो वेलफेयर में काम आए, उनको वहाँ पे सेलेक्ट करना है। आगे हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट की। तो इन्होंने बच्चे को प्रॉपर वे में, ये चाइल्ड सेंटर्ड है, लर्नर सेंटर्ड है Pragmatism, सेकेंडरी यहाँ पर कौन है, टीचर, और प्राइमरी है यहाँ पर बच्चा। तो बच्चे के इंडिविजुअल डिफरेंसेस को प्रॉपर वे में प्लेस दिया गया है और बच्चे को केवल पैसिव लिसनर नहीं बनाना है, एक एक्टिव लिसनर बनाना है क्लासरूम में, जो बच्चा लर्निंग बाय डूइंग करके सीखेगा। आगे हम बात कर लेते हैं स्कूल की। तो स्कूल को इन्होंने क्या माना है, स्कूल एक सोशल लैब होती है, ठीक है, जहाँ बच्चा एक्सपेरिमेंट करता है, सामाजिक अनुभवों को स्थापित करता है, बनाता, सोसाइटी में यूज करता है। Social institution where where child gain real experience. यहाँ पर एक जो स्कूल होते हैं वो क्या होता है, इन्होंने माना कि सामाजिक कार्यशाला है जहाँ बच्चा अपनी लाइफ से संबंधित जो वास्तविक अनुभव होते हैं उनको प्राप्त करता है और एक्चुअल लाइफ में उनको अप्लाई करता है। डेवलप सोशल सेंस, बच्चे के अंदर सामाजिक संवेदनाओं को विकसित किया जाता है। इसके साथ साथ में सोसाइटी और राष्ट्र के प्रति जो उसकी ड्यूटीज होती हैं उनके प्रति अवेयर किया जाता है। john dewey ने माना school is the miniature of society, विद्यालय को समाज का लघु रूप माना गया है, किसके द्वारा, john dewey के द्वारा, जहां बालक वास्तविक अनुभवों को प्राप्त करता है, उनके आधार पर वो अपने आगे के जीवन को सेटल करता है। तो मिनीचर ऑफ सोसाइटी, समाज का लघु रूप, लघु रूप, ठीक है। अपोजिशन या अपोजिशन ट्रेडिशनल स्कूल, जो परंपरागत स्कूल है उनका विरोध किया गया, उनके जस्ट अपोजिट हैं, और यहाँ पर जो लाइव लैब के रूप में देखा गया है स्कूल को। आगे हम बात कर लेते हैं कंट्रीब्यूशन की। तो यहाँ पर बात की गई है किसकी, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की बात की गई है और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, लोकतांत्रिक मूल्यों की बात की गई है, सामाजिक जिम्मेदारियों की, ठीक है। एक्टिविटी और सेल्फ सेंटर्ड है, यहाँ पर बच्चा जो कुछ सीखेगा गतिविधियों के माध्यम से सीखेगा, ठीक है। इसके बाद में क्या एम्फेसिस दिया गया वोकेशनल और प्रोफेशनल कोर्स के ऊपर भी, ठीक, को करिकुलर एक्टिविटीज़ की यहाँ बात की गई है। और यहाँ बात की गई है कि करिकुलम को अपडेट किया जाए हर पाँच साल में। पाँच साल का मतलब यहाँ पर चेंजेबल है, ऐसा नहीं कि हमने दस साल पहले कोई करिकुलम बना दिया सेम चला आ रहा है, क्योंकि इनके अकॉर्डिंग अप टू डेट रहना चाहिए सिलेबस। सेल्फ डिसिप्लिन को प्रमोट किया है और डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को रिस्पेक्ट दी गई है। ठीक है, मेरिट डीमेरिट की हम बात कर लेते हैं। Construction of project method, project method दिया गया है इसके द्वारा। इंपॉर्टेंस टू चाइल्ड, बच्चे के ऊपर ध्यान दिया गया है। एम्फेसिस ऑन एक्टिविटी, गतिविधियों के ऊपर ध्यान दिया गया है। सोशल और डेमोक्रेटिक एजुकेशन की बात की गई है। प्रोग्रेसिव और ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड को डेवलप किया गया है। और डिमेरिट में क्या है, ये किसी भी प्रकार के ट्रुथ को नहीं मानते और चेंजेबल मानते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ आज सत्य नहीं तो कल सत्य नहीं रहेगी, तो वो बहुत अलग चीज़ हो जाती है, क्योंकि हर किसी के लिए अलग-अलग सत्य नहीं हो सकता है। एब्सेंस ऑफ एनी एम, किसी प्रकार का एम नहीं मानते, एम मानते हैं मनुष्यों के। और बहुत ज़्यादा एम्फेसिस किया गया है किसके ऊपर, इंडिविजुअल डिफरेंसेस के ऊपर। और यहाँ पर क्या है, लर्निंग बाय डूइंग के ऊपर फोकस किया गया है, लेकिन लर्निंग बाय डूइंग में कभी ना कभी टीचर की आपको हेल्प पड़ेगी। ऐसा नहीं कि आप खुद से करके चीज़ों को सीख लेंगे, कहीं ना कहीं पर सपोर्ट की नीड होती है। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दूसरी किसी फिलॉसफी को। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you. कोई कन्फ्यूजन, कोई प्रॉब्लम तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं।